आज आप हमारे साथ जानेंगे 5000 रुपए में सॉलिड चलने वाले बिजनस गरीब आदमी बहुत मुश्किल से 5000 रुपए जुटा पाएगा उसमें से उसे यही शंका लगी रहेगी कि बिजनस ना चला और ये रकम डूब गई तब क्या होगा ऐसा नहीं है कि कुछ ऐसे बिजनस हैं जो शुरू में थोड़ा बहुत जटका देंगे लेकिन वो बिजनस आपको निराश नहीं करेंगे इसके लिए कुछ खास ट्रिक अपनानी होगी जैसे कुछ बिजनस ऐसे भी हैं जो 3000 से 5000 में शुरू हो सकते हैं तो आपको केवल 3000 रुपए खर्च करने चाहिए और 2000 रुपए बचा कर रखने चाहिए जब 3000 रुपए का रुटेशन सही हो जाए और लगे कि आपको और पूंजी की ज़रूरत है बिजनस को लेकर शंकाइस माप्त हो गई हैं तो अपने बिजनस को रफ़तार देने के लिए बचे 2000 रुपए में थोड़े थोड़े पैसे लगाने चाहिए इस तरह से आपका बिजनस 5000 रुपए में स्थापित हो जाएगा और आपको कोई परशानी भी नहीं होगी अब जाते हैं कि कौन से ऐसे बिजनस हैं जो 5000 रुपए में शुरू किया जा सकते हैं फास्ट फूड स्टॉर शुरू में आप बहुत ही छोटे पैमाने पर अपना बिजनस शुरू करें जितने कम से कम इनवेस्टमेंट में बिजनस शुरू हो सके उतने में करें फास्ट फूर्ड का बिजनस स्कूल के पास मारकेट में किया जा सकता है इसको ठेले पर किया जा सकता है, फेरी लगा कर भी किया जा सकता है सड़के किनारे किसी सुरक्षी जगा पर भी किया जा सकता है इसमें आप अपने इलाके की लोगों की मनपसंद खाने की चीजें बना सकते हैं चने की चाट, ब्रेट पकोड़ा, मैगी मसाला, पूरी, सबजी, रायता, समोसा, चौमिन, बड़ा पाउ, इडिली सांबर, गुलकपे, आदिका कारोबार शुरू कर सकते हैं ये सारे काम 5000 से कम में शुरू हो सकते हैं पापड अचार वड़ी ये एक ऐसा बिजनस है जो घर से ही शुरू किया जा सकता है इस काम के लिए आपको ना तो किसी तरह की ट्रेनिंग की जरूरत है और ना ही एक मुश्ट 5000 रुपे खर्च करने की घर की महलाएं ही अचार पापड बड़ी तयार कर सकती है इनको अपने शेर की दुकानों में आसानी से बेचा जा सकता है इसके लावा आजपास की मारकेट में भी इने बेच कर मुनाफ़ा कमाया जा सकता है सबजी और फल सबजी और फल ऐसी चीज़े हैं जिनको प्रतेग घर के लोगों की जरूरते होती हैं आप थोक मंडी में सामान ला कर उन कॉलनीज में बेचें जोहां से थोक सबजी मंडी या फल मंडी काफी दूर हो उन कॉलनीज में नौकरी पेशा वाले लोग अधित रहते हों ताजी सबजियां और अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए साधी साफ सुत्री होनी चाहिए आपको भी अपनी खुद की साफ सफाई रपनी होगी आज कल करोना काल है तो आपको मास्क अवश्य लगाना चाहिए बाजार के कोने में आप चोटी सी जगा में एक चोटा सा टी स्टॉल खोले अच्छी क्वालिटी की अच्छे फ्लेवर वाली चाय बनाएं तो आपकी चाह की डिमांड दूर दूर तक होगी अपने बिजनेस को रफ्तार देने के लिए घर के सदस्यक्त की सहायता भी ले सकते हैं जो बाजार से ओर्डर लेकर थर्मस से चाय की सप्लाइ कर सके चाय की दुकान सुबा सुबा से ही चलने लगती है आपको दुकान खोलने के समय का ध्यान रखना होगा ग्रहा की डिमांड के नुसार समय पर आपकी दुकान खुल जानी चाहिए इसके रावा जब मार्केट खुलती है तब भी सुबा सुबा एक राउंड चाय का चल दी ही दुकानों में चला जाता है। उसके बाद दोपहर और शान तक दो दो रौंड भी चाय के लग जाते हैं तथा मैमान आने पर चाय कितनी बार हो जाए उनकी तो गिंती ही नहीं है। इस तरह की डिमांड आती है तो आपका बिजनस अच्छी तरह से चल जाएगा। काफी मुनाफ़ा भी होगा ये काम 5,000 रुपए से कम में ही चल जाएगा। वाटर सप्लाइ फैक्टरी कारखानों के दूशित प्रदार्थों के बहने के कारण जमीन से निकलने वाला पानी पीने योगे नहीं रहता। पानी की सप्लाइ शुरू करनी होगी। शुरू शुरू में ये काम आप माल्ट होने वाले रिक्षे से भी कर सकते हैं।